नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों, जो नुस्खा खून बनाने की मशीन है और आपकी आंखों की जलन, चश्मे का नंबर यदि आपका लगातार बढ़ता है, आंखें भारी रहती हैं, आंखों की रोशनी कमजोर है, आपका लीवर कमजोर है या शरीर में कहीं भी गंदगी है या आपको अपने शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाना है, दोस्तों इन सभी बीमारियों का एक रामबाण इलाज है। दोस्तों, हम इस नुस्खे को एक नेचुरल बॉम्ब भी कह सकते हैं जो आपके लीवर को सही कर देगा। और जब आपका लीवर सही होगा, जब आपके शरीर का लीवर प्रॉपर रूप से काम करेगा, तो दोस्तों आपका पूरा शरीर ही प्रॉपर रूप से काम करेगा। क्योंकि दोस्तों हमारा लीवर हमारे शरीर का इंजन है और जब इंजन सही होगा तो आपकी बॉडी खुद अपने आप को सही कर लेगी। जैसे यदि आप कोई कार चलाते हैं और जब तक उसका इंजन दमदार ना हो तो आपको कार चलाने में मजा नहीं आता ना, ऐसे ही दोस्तों यदि आपका लीवर कमजोर है तब भी आपको अपने शरीर में मजा नहीं आता। लेकिन यदि आपका लीवर मजबूत होगा, जो खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा, तब आपको ना तो कभी कोई बीमारी होगी, क्योंकि जो आपने खाया, जो विटामिन और मिनरल का आपने सेवन किया, वो जैसा आपने खाया वैसा ही आपके शरीर में लगा, यानी कि वो मल के रास्ते बाहर नहीं गया। तो इससे दोस्तों पहली चीज तो आपको पेट का कोई रोग नहीं होगा। और जो नुस्खा हम आपको बनाकर दिखाएंगे वो आपके शरीर में खून बनाने की मशीन ला दे, लगा देगा। दोस्तों khoon ki kami को दूर कर देगा, क्योंकि ये आयरन का खजाना है। और जब आपके शरीर में नए रक्त का प्रवाह प्रॉपर रूप से होता है तो एक तो आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाता है, आपके चेहरे की सुंदरता खिल जाती है। और दूसरा दोस्तों आप हर तरह की बीमारी से बचे रहते हैं। खून की गंदगी से जुड़ी बीमारियां जैसे cholesterol जैसी बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आती। इतना चमत्कारी नुस्खा है, आपके शरीर की इम्यून पावर को भी बढ़ाएगा, आपके शरीर की kamjori ka ilaaj करेगा। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं इस चमत्कारी नुस्खे को। दोस्तों इस नुस्खे की जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है दोस्तों वह है चुकंदर। दोस्तों chukandar khane ke fayde हम जानते ही हैं। चुकंदर को खून बनाने की मशीन कहा जाता है, आंखों की रोशनी को बढ़ाने वाली मशीन कहा जाता है। दोस्तों पहली जो सामग्री है वह है चुकंदर, और जो दूसरी इसमें सामग्री आपने लेनी है वह है दोस्तों किशमिश। और दोस्तों किशमिश भी हमारे शरीर में ताकत का काम करते हैं, हमारे शरीर की कमजोरी को दूर करने का काम करती हैं, khoon ki kami का इलाज करती हैं, हमारे शरीर में नई ताकत का प्रवाह करती हैं, जोड़ों, कमर के दर्द, घुटनों के दर्द, इन सब से आपको बचा कर रखती हैं, कैल्शियम की कमी का इलाज करती हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है। दोस्तों आपने पहले क्या करना है, एक चम्मच से लेकर दो चम्मच तक आपने किशमिश लेनी है और उनको एक कटोरी पानी में भिगोना है, उनको अच्छी तरह से धोकर साफ कर लेना है। अब उनको बाहर निकाल लेना है, जैसे कि ये हमने निकाल लिया। अब दोस्तों आपने एक चुकंदर लेनी है और उनको काट और छील लेना है अच्छी तरह से, जैसे कि हमने इसके टुकड़े कर लेने हैं छोटे-छोटे। दोस्तों अब आपने इस चुकंदर को एक गिलास पानी में डालना है और पानी में उसमें ही किशमिश डाल के थोड़ी देर रखा रहने देना है। दोस्तों अब आपने किसी ग्राइंडर में इनको डालकर इनको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है और ऊपर से इसमें डाल देना है एक नींबू का रस। और दोस्तों आपका नुस्खा रेडी हो गया। दोस्तों आपने नींबू का रस ब्लेंड करने के बाद डालना है। और दोस्तों अब आप इसको एक गिलास में डाल लीजिए और आपने इसका सेवन करना है दिन में एक बार, खाना खाने के आधे घंटे के बाद, यानी खाने के और इसके बीच में आधे से पौने घंटे का गैप होना चाहिए। इसको खाने से पहले भी आपने आधा पौने घंटे तक कुछ नहीं खाना और इसके बाद भी आपने आधे पौने घंटे तक कुछ नहीं खाना। और दोस्तों यदि आप इस ड्रिंक का सेवन लगातार पाँच दिन भी कर लेंगे तो आपको अपने शरीर में चमत्कारी बदलाव महसूस होगा। khoon ki kami दूर हो जाएगी, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा, शरीर की कमजोरी खत्म हो जाएगी, आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी, आंखों का चश्मा उतर जाएगा। दोस्तों आपका जो नंबर है वो नहीं बढ़ेगा, immunity मजबूत होगी, आपका लीवर प्रॉपर रूप से काम करेगा, यानी आपका पूरा शरीर ही निरोगी बन जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।